हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? I hope you all are fine. इस वीडियो में आप समझने वाले हैं कि solution होता क्या है और किन चीज़ों से मिलके ये solution बना होता है। तो what is solution? Solution is a homogeneous mixture of solute and solvent. तो ये जो solution है वो solution solute और solvent दोनों का homogenous mixture होता है। अब आपको समझना होगा कि homogenous mixture क्या होता है, solute क्या होता है, solvent क्या होता है, तभी आप ये समझ पाओगे कि solution क्या होता है। तो जो solute है इज़ द डिसॉल्व कंपोनेंट और एजेंट, यानी कि solute डिसॉल्व कंपोनेंट या फिर कह सकते हैं जो पार्ट डिसॉल्व हो रखा है solvent में उसी को हम solute कहते हैं, और वो कम मात्रा में प्रेजेंट होता है solution में, लेस अबंडेंट पार्ट होता है। अब जो दूसरा है वो solvent is the component in which solute is dissolved and it is the most abundant part of the solution. तो जो solvent है वो ऐसा कंपोनेंट है जो, जिसमें solute डिसॉल्व होता है, हमने solute को जिसमें डिसॉल्व किया है वो कंपोनेंट solvent है। अब ये solvent सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है, यानी solute से तो ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है और solution बनाता है। तो अब ये homogenous mixture क्या होता है? तो homogeneous mixture is a mixture in which the composition is uniform throughout the mixture. तो homogenous mixture एक ऐसा मिक्सचर है जो कि solute और solvent का बना होता है और इस तरह से बना होता है कि जो solute है वो पूरे solvent में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और इस वजह से हम पहचान नहीं पाते हैं कि solute कौन सा solvent क्या है, क्योंकि दोनों अच्छे से मिक्स हो गया होता है, यूनिफॉर्म हो जाता है। तो इसे ही हम कहते हैं homogenous mixture. तो जैसे कि आप एग्जांपल में देख सकते हो, यह है सॉल्ट जिसे हम solute कहेंगे, तो सॉरी शुगर। तो ये शुगर हम जब किसी वाटर में डालेंगे solvent में तो शुगर solution बन जाएगा और ये हमें क्लियरली पता नहीं चलेगा कि solute है या solvent है, तो दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, homogenous mixture बना लेंगे। तो ये हो गया शुगर solution. अब अगर हम बात करें सॉल्ट और वाटर की, तो आप सी वाटर में देख सकते हो, तो सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर होता है और इसमें भी हम पता नहीं लगा सकते सॉल्ट कहाँ प्रेजेंट है। अब एयर जो आपके एटमॉस्फेयर में होती है, तो एयर में क्या होता है, बहुत सारे टाइप के गैसेस होते हैं, मिक्सचर ऑफ गैसेस होती है, जैसे कि नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, आर्गन, क्रिप्टॉन, ऐसे बहुत सारे गैसेस होते हैं और हमें पता नहीं चलता। अब ये है कोल्ड ड्रिंक या फिर आप कह सकते हैं सोडा, तो उसमें क्या है, गैस डिज़ोल्व होती है लिक्विड में, तो इस वजह से हम इसको कोल्ड ड्रिंक बना पाते हैं और ये है गैस इन लिक्विड का एग्जांपल। अब ऐसे ही बहुत से एग्जांपल होते हैं solution के, अलग अलग टाइप से आप सॉलिड, लिक्विड और गैस एक दूसरे में मिक्स होते हैं अलग अलग टाइप से, जैसे कि एलॉयज़ हो गया जिसमें सॉलिड सॉलिड में डिज़ोल्व होता है। तो ऐसे ही बहुत से एग्जांपल आपको मिल जाएंगे, जैसे हाइड्रोजन गैस है वो प्लेटिनियम में मिक्स हो रखी है, तो उसे भी हम कहेंगे सॉलिड इन Sorry gas in solid का एग्जाम्पल। तो ऐसे कई एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें SciDic यानी science dictionary को। And thanks for watching this video.